प्रशन नमबर वन एक केजी सेप का मुल्य 90 रुपए है एक किलोग्राम सेप का मुल्य कितना है 90 रुपए है तो आठ केजी सेप का मुल्य कितना होगा एक केजी सेप का मुल्य है वन केजी सेप का मुल्य कितना था 90 रुपए हमें निकालना है 8 केजी सेप का मुल्य एक का 90 हमें निकालना है 8 का तो हम क्या करेंगे 90 को 8 से गुणा कर देंगे 9 अंटे 22 और आगे क्योंकि 0 था तो हम यहां लगा देंगे 0 तो 8 केजी सेप का मुल्य कितना हो गया? 720 रुपे. तो हमारा ऑप्शन में देखना है कि कौन सा अंसर राइट है. तो हमारा अंसर सेकेंड डंबर जो है इसका क्या होगा? राइट होगा? 720 है. कितना होगा इसका अंसर? 720. 2 kg चावल का मुल्य है, 130 रुपए, तो 5 kg चावल का मुल्य है, 130 रुपए, तो 1 kg चावल का मुल्य कितना होगा? 130 में हम भाग देंगे 2 का 130 में हमें किसका भाग देना है 2 का भाग देना है 130 में हम 2 का भाग देंगे तो हमारे पास आएगा 65 रुपे 2 केजी का कितना था 130 था 1 किनोग्राम का कितना हो गया 65 रुपे अब हमें निकालना है 5 का 5 केजी चावल का मुल्य होगा 65 इंटू 5 25 के 5 हासिल दो 5 चंग 30 और दो 32 कितना है इसका 325 तो 5 की ज़िश चावल का मुल्य कितना होगा 325 तो इसमें सराइट अंसर कुन सा है 260 नहीं चैकिन नमबर इसका भी अंसर राइट है 325 अंसर कितना होगा 325